आज इस वीडियो के माध्यम से हम सेक्स ड्यूरेशन के बारे में बात करना चाहते हैं। मतलब कि सेक्स जो है वो कितने समय में पूरा होना चाहिए, या फिर जो आप सेक्स कर रहे हैं या संभोग कर रहे हैं, इंटरकोर्स कर रहे हैं, उसमें कितना समय लगना चाहिए। अब आप पूछेंगे कि ये सवाल क्यों इम्पोर्टेंट है, आखिर हम सेक्स ड्यूरेशन के बारे में क्यों बात करना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों को शीघ्र पतन की प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब इजैकुलेशन है, जो उनके स्पर्म्स का इजैकुलेशन होता है वो समय से पहले ही हो जाता है, तो उनको वो ऑर्गेज्म की प्राप्ति होती नहीं है और उनका जो ऑर्गेज्म है वो अलग समय हो रहा है और उनकी वाइफ का ऑर्गेज्म अलग समय हो रहा है। मतलब दोनों संभोग कर रहे हैं, इंटरकोर्स कर रहे हैं, लेकिन दोनों को जो आनंद की प्राप्ति हो रही है वो अलग-अलग समय हो रही है। और कभी-कभी तो ऐसे भी देखा गया है कि हस्बैंड को आनंद की प्राप्ति हुई लेकिन वाइफ को हुई नहीं और हस्बैंड ने केयर किया ही नहीं। इसलिए तो सेक्स ड्यूरेशन के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो अगर आपको भी जानना है कि मेडिकल साइंस जो है वो सेक्स ड्यूरेशन के बारे में क्या कहती है और एक्चुअली जो लाइफ में हम सेक्स करते हैं उसकी ड्यूरेशन कितनी होनी चाहिए, कहीं हमें शीघ्र पतन तो नहीं हो रहा है, हमें पता ही नहीं लग रहा है और शीघ्र पतन हो जा रहा है और हम कुछ इलाज नहीं करवा रहे हैं। ये सारे सवाल अगर आपके ही माइंड में हैं तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है फ्रेंड्स। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर देना है फ्रेंड्स। देखिए, मेडिकल साइंस ने ये कहा है कि सेक्स ड्यूरेशन जो है वो तीन से सात मिनट के बीच में ही होना चाहिए और होता है। मेडिकल साइंस जो है सेक्स ड्यूरेशन या सेक्स को जो है लिंग को, लिंग जब योनि के अंदर जाता है और जाने के बाद, मतलब जैसे ही लिंग योनि के अंदर चले जाता है तब से सेक्स टाइम शुरू माना जाता है। और जैसे ही इजैकुलेशन हो जाता है, मतलब वीर्य या स्पर्म्स जो शुक्राणु हैं आपके, वो निकलकर और योनि के अंदर चले जाते हैं, वो समय जब इजैकुलेशन हो जाता है उसको वो समय माना जाता है कि वहाँ पर सेक्स ख़त्म हो गया और सेक्स ड्यूरेशन वहाँ ख़त्म हो जाता है। ये तो मेडिकल साइंस ने माना है, लेकिन अब आपके लिए कितना समय है ये आप पर भी निर्भर करता है, क्योंकि आपकी सुहागरात है तो पूरी रात भी आपको कम पड़ सकती है। रात से सुबह हो जाएगी और आप सेक्स किए जा रहे हैं, न जाने कितनी बार किए जा रहे हैं, कितने प्रकार से किए जा रहे हैं, अपनी जीभ का यानी टंग का प्रयोग कर रहे हैं और अपने होठों का प्रयोग कर रहे हैं, मुख मैथुन कर रहे हैं और गुदा मैथुन कर रहे हैं, कितने अलग अलग प्रकार के सेक्स कर रहे हैं, किस कर रहे हैं। मतलब ये सब जो हम बातें कर रहे हैं, ये फोर प्ले की बात कर रहे हैं। मेडिकल साइंस ने कहा है कि फोर प्ले जो होना चाहिए वो सेक्स का जो आपका समय है उससे तीन गुना होना चाहिए। तो तीन गुना होना चाहिए मतलब समझो कि अगर आप सात मिनट में सेक्स ख़त्म करते हैं तो 21 मिनट का फोर प्ले उससे पहले होना चाहिए, तो आपको ज़्यादा आनंद आएगा। समझो कि आपका जल्दी काम हो जा रहा है, जो कल्याणम कार्यक्रम है, टिंग टोंग प्रोग्राम है, वो आपका तीन मिनट में हो जा रहा है, तो कम से कम नौ या दस मिनट तो आपको फोर प्ले करना ही चाहिए, उससे ही आपको इजैकुलेशन बराबर हो पाएगा। तो मैंने आपको बता दिया कि देखिए सेक्स ड्यूरेशन क्या होता है। और अगर आपको चिंता लग रही है कि अरे यार वाकई चिंता लग रही है ऐसी कि ये जो शीघ्र पतन तो नहीं हो रहा है, तो आप है ना स्टॉप वॉच ले लीजिए और एक दिन जो है संभोग मत करिए अपनी वाइफ के साथ या पार्टनर के साथ, पर तीन बार हस्त मैथुन करिए यानी मैस्ट्रिब्यूशन करिए। और तीनों बार जो आप शुरू कर रहे हैं तो आप स्टॉप वॉच को अपने मोबाइल में या स्टॉप वॉच अगर आपके पास है उसको स्टार्ट करके रखिए, और जैसे ही ख़त्म हो जाए शुरू करिए आप हस्त मैथुन, और जैसे ही इजैकुलेशन हो जाएगा, आपका वीर्य बाहर आ जाएगा, उस वक्त उसको रोक देना है। तीन बार करके उसका एवरेज टाइम ले लीजिए, तो वो तीन मिनट से कम नहीं होना चाहिए। अगर तीन मिनट से कम हो रहा है, इसका मतलब मेडिकल साइंस के हिसाब से आपको शीघ्र पतन की प्रॉब्लम है, आपको सेक्सोलॉजिस्ट को दिखाने की ज़रूरत है। सिंपल बात है। तो जो भी जानकारी मैंने आपको इंटरेस्टिंग रूप में दी है, अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड से शेयर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।